नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। My dear friends, myself Sujeet Prayagraj से। दोस्तों, आज हम आपके सामने ADS ग्रुप ऑफ कंपनी की एक बहुत ही ख़ास वीडियो को लेके आपके सामने प्रस्तुत हुए हैं। दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं थंबनेल में, ADS group of company macro बाज़ार में हम शॉपिंग कैसे करेंगे, अपना ऑर्डर कैसे लगा सकते हैं, कंप्लीट जानकारी। तो दोस्तों, आप थंबनेल में देख ही चुके हैं और इस थंबनेल के माध्यम से मैं इस शीर्षक के माध्यम से आपको गाइड करना चाह रहा हूं कि सारी जानकारी देना चाह रहा था कि हम लोग जो कि अपने आईडी पर तेरह सौ बीस रुपये हर कोई, हर मेंबर ऐड करके रखा हुआ है अपने शॉपिंग वाउचर में, और अब हम अपने शॉपिंग वाउचर को कैसे यूज़ करेंगे और अपना ऑर्डर कैसे लगाएंगे उसको अभी किसी भी मेंबर्स को जानकारी नहीं है। तो उस जानकारी को कंप्लीट करने के लिए और इस जानकारी के माध्यम से आप अपना ऑर्डर कैसे लगाएंगे, कंप्लीट वीडियो मैं इसमें बनाने वाला हूं। और इस वीडियो का स्टेप बाय स्टेप, एक एक लाइन, एक एक पोस्टर, एक एक पेज, पूरी वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है दोस्तों। और मैं पूरी शिद्दत से इस वीडियो को बना रहा हूं और आशा करता हूं कि इस वीडियो से आपको एक बार सरसरी निगाहों से एक बार भी अगर आपने देख लिया, समझ लिया, तो आपको कोई दूसरा वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि मैं डायरेक्ट वीडियो को वीडियो चला के नहीं बना रहा हूँ। वीडियो को कंप्लीट करने में कम से कम मैं दो से तीन घंटे का टाइम ले रहा हूँ और इस वीडियो को इतना सरल और आसान इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि पहली बार सभी लोगों को ऑर्डर लगाने में असुविधा ना हो और एक बार में ही वो वीडियो को कंप्लीट देखते ही एक बार में ही ऑर्डर लगा लेंगे। तो दोस्तों, इस वीडियो को स्किप ना करिएगा, लास्ट तक देखिएगा, जिससे कि आप और अपनी टीम को आप गाइड कर सकें और आसानी से सारी मेंबर्स को ऑर्डर कैसे लगाया जाए और तेरह सौ बीस रुपये और आपके शॉपिंग वाउचर का यूज़ कैसे किया जाए, कंप्लीट जानकारी आपको यहाँ से होने वाली है। तो दोस्तों, वही छोटा सा रिक्वेस्ट, प्लीज़ हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को क्लिक कर दीजिएगा जिन्होंने अभी तक नहीं किया है, और जिन्होंने भी मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर रखा है उसको मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। तो दोस्तों, समय ज़्यादा वेस्ट ना करते हुए चलते हैं हम वीडियो की ओर। My dear friends, सबसे पहले हमें अपना आईडी और पासवर्ड डाल के हमें अपनी आईडी को ओपन करना होगा, जहां से हम अपना इनकम, अपना टॉपअप, अपना विड्रॉल वैलेट, अपना शॉपिंग वैलेट सारा अपनी वेबसाइट पे देखते हैं। तो अपनी वेबसाइट को ओपन कर लेंगे या क्रोम के माध्यम से, जैसे कि हम गूगल के क्रोम पे जाते हैं और सर्च करते हैं ADS exchange login, वहाँ सर्च करके हमारा ये पेज खुल के आता है। डायरेक्ट वहाँ से भी जा सकते हैं, या जिन्होंने भी अपना ऐड टू होम स्क्रीन बना के रखा है अपने मोबाइल पर, वो अपना ओपन करके अपनी आईडी, पासवर्ड और अपना योर आंसर में दो अंकों का जोड़ वो वहाँ प्लस करके लिख देंगे और अपना साइन इन पे टच कर देंगे। जैसा कि आपके सामने मैंने अपना ओपन कर रखा है, अपनी आईडी डाली, अपना पासवर्ड डाला और अपने दोनों नंबरों को प्लस करके उसका आंसर नीचे लिख दिया और नीचे साइन इन पे टच कर दिया। दोस्तों, ऐसे साइन इन पे टच करते ही आपके सामने जो हमारी ये आईडी ओपन है, सेम ऐसे ही आईडी आपके सामने आपकी आईडी ओपन हो जाएगी। जैसे हमारा नाम सुजीत कुमार भारतीय है, तो वैसे आपका राहुल, रमेश, सुरेश, कोई भी नाम आपका जो भी आईडी का होगा, जो भी आपका नाम होगा वो ऊपर आ जाएगा और आपकी आईडी, आपका वेबसाइट आपके सामने लाइव हो जाएगा। तो माय डियर फ्रेंड्स, ये आपकी आईडी ओपन हो जाती है। उसको उंगली से हल्का सा ऊपर स्लाइड करेंगे, आप देख रहे हैं, जैसे ही हल्का सा ऊपर स्लाइड करेंगे तो आपके सामने ये नौ कॉलम बन के आता है। Deposit, top up, fund move, withdrawal, wallet transfer, open ticket, shopping shop now और शॉपिंग वैलेट और शॉपिंग वाउचर। तो दोस्तों, हमें ये नौ ऑप्शन के अंदर में हमें शॉप नाउ पे टच करना है। एक छोटी सी ट्रॉली बनी है, मैंने गोल घेरा ग्रीन कलर का बना दिया है और सही का निशान भी बना दिया है, जिससे आप लोगों को स्पष्ट रूप से समझ में आ सके। तो दोस्तों, शॉप नाउ पे हम टच करते हैं। जैसे ही हम शॉप नाउ पे टच करेंगे, माय डियर फ्रेंड्स, आपके सामने यह पेज खुल के आ जाता है। ये मैक्रो बाज़ार का हमारा ये पेज खुल के आ जाता है। अब हम अपने इस पेज पे अपनी आईडी पासवर्ड डाल के अपना लॉगिन करेंगे अपने मैक्रो बाज़ार के वेबसाइट पे। तो ऊपर की तरफ ये बीच वाले जो छोटे से ऑप्शन दिख रहा है आपको, मैंने उसे गोल घेरे के अंदर डाल दिया है, जिससे आपको आसानी हो जाए समझने में। ग्रीन कलर का घेरा बना दिया उसी के अंदर और सही का निशान लगा दिया है कि उसी ऑप्शन को हमें टच करना होगा। जैसे ही हम इस ऑप्शन को टच करते हैं माय डियर फ्रेंड्स, उसको टच करते ही आपके सामने लॉगिन का ऑप्शन खुल के आ जाता है, जहाँ पे हम अपनी आईडी और पासवर्ड दोबारा यहाँ डाल के हम मैक्रो बाज़ार की वेबसाइट पे इंटर करते हैं। तो आईडी और पासवर्ड हम दोबारा यहाँ एंटर करते हैं। सबसे पहले हमने अपनी मेन आईडी खोली थी। मेन आईडी के अंदर हम अपने शॉपिंग वाउचर के आईडी में जाने के लिए अपना आईडी और पासवर्ड एंटर करते हैं। तो ऊपर आईडी डालते हैं, नीचे अपना पासवर्ड डालते हैं, फिर उसके नीचे आपको लॉगिन ऑप्शन पे टच करना है। मैंने तीनों ऑप्शन पे सही सही का टिन टिक लगा दिया है, जिससे कि आपको समझने में आसानी हो। ये आईडी पासवर्ड डाल के लॉगिन पे टच करने के बाद, जैसे कि आपके स्क्रीन पर मैंने डाल रखा है, जिससे कि आपको समझने में आसानी हो, फिर लॉगिन पे हमें टच कर देना होगा। लॉगिन पे जैसे ही हम टच करते हैं, आपके सामने आपका मैक्रो बाज़ार, आपकी आईडी ओपन हो जाती है। माय डियर फ्रेंड, जैसे कि आप देख रहे हैं माई अकाउंट, उसके नीचे आपका डैशबोर्ड मेनू लिखा है, ठीक नीचे डैशबोर्ड आपका लिखा हुआ है वेलकम सुजीत कुमार भारतीय, ऐसे ही आपका नाम लिखा होगा।
तो दोस्तों ऐसे आप अपने मैक्रो बाज़ार के लॉगिन कर लेंगे। लॉगिन करते ही आपके सामने ये पेज खुल के आता है। अब इस पेज पे हमें डेस्क बोर्ड मेनू के ठीक बगल में जो प्लस का निशान दिखाई दे रहा है, जैसे कि देखिए मैंने गोल घेरे में लगा दिया है, उसको टिक लगा दिया है। इस प्लस के निशान पे हमें टच करना होगा। जैसे ही हम इस प्लस के निशान पे टच करते हैं तो दोस्तों हमारे सामने यह पेज खुल के आता है। Dashboard, account detail, wallet and vouchers, statement, order, address, wishlist, change password और साइन आउट। तो दोस्तों साइन आउट का मतलब तो समझ ही रहे हैं कि हमें अपने इस मैक्रो बाज़ार की वेबसाइट से हमें बाहर निकलने के लिए साइन आउट पर टच कर देना होगा। अब बारी बारी से आपको स्टेप बाय स्टेप सारे कॉलम के बारे में मैं आपको गाइड करना चाहूँगा, बताना चाहूँगा कि क्या क्या है। जैसे डेस्कबोर्ड, डेस्कबोर्ड पर जैसे ही हम अपना टच करते हैं तो हमारे सामने हमारा डेस्कबोर्ड स्क्रीन पे आ जाता है। लिखा है ऊपर डैशबोर्ड welcome Sujeet Kumar Bhartiya, यानी कि हमारा जिसकी भी सेकंड ऑप्शन में अकाउंट डिटेल आपके सामने आता है। अकाउंट डिटेल में जैसे ही आप टच करें तो ऊपर अकाउंट डिटेल आता है, फिर ऊपर जैसे आपका नाम रहेगा, आपकी यूज़र आईडी रहेगी, आपका ईमेल क्या है वो लिखा रहेगा, आपका मोबाइल नंबर लिखा रहेगा। और फिर उसके बाद थर्ड ऑप्शन आपके सामने वैलेट एंड वाउचर्स आता है। वैलेट एंड वाउचर्स में आपका स्क्रीन पे दिखाएगा कि आपका जो एक हज़ार रुपये का शॉपिंग वाउचर मिला हुआ है वो स्क्रीन पे सबसे ऊपर रहेगा। और शॉपिंग वैलेट में जैसे कि तेरह सौ बीस आपका ऐड है तो तेरह सौ बीस, चूँकि मैंने कुछ और भी उसमें ऐड कर रखा है तो मेरा सोलह सौ अस्सी दिखाई दे रहा है, आपका यहाँ पर तेरह सौ बीस दिखाई देगा। और फिर उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन आपका स्टेटमेंट। स्टेटमेंट में दोस्तों आपके स्क्रीन पे चूँकि आपने कोई ऑर्डर लगाया नहीं है, नहीं तो फिर यहाँ पे आपका कुछ ना कुछ स्टेटमेंट दिखाई देता। उसके बाद दोस्तों ऑर्डर, ऑर्डर में आपके अगर ऑर्डर लगाया होता, जैसे कि ऊपर दिखाई दे रहा है यहाँ पे आपका कोई ना कोई रिक्वेस्ट नंबर वगैरह कुछ ऑर्डर वगैरह लगा होता तो यहाँ पे स्क्रीन पे दिखाई देता। फिर उसके नीचे आपका वेस्टलिस्ट एड्रेस है। एड्रेस में आपका जो भी एड्रेस है, क्योंकि बिलिंग एड्रेस यहाँ पे आपका ब्लैंक रहेगा। बिलिंग एड्रेस जैसे कि आपको जिस एड्रेस पे भी ऑर्डर मंगाना है वो एड्रेस यहाँ पे आपको ऐड करना होगा। जहाँ पे ऐड लिखा हुआ है बिलिंग एड्रेस के नीचे ठीक ऐड है, वहाँ पे टच करके आपको जहाँ पे भी अपने ऑर्डर को, अपने सामान को मंगाना है वो एड्रेस यहाँ पे टाइप कर देना होगा, फिलअप कर देना होगा। फिर उसके बाद नीचे आपका वेस्ट लिस्ट, वेस्ट लिस्ट में आपको जो है जो भी ऑर्डर लगेगा उसका डिटेल यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। फिर उसके नीचे आपको चेंज पासवर्ड, चेंज पासवर्ड में दो, दोस्तों आपके स्क्रीन पे सबसे ये ऑप्शन खुल के आएगा। आपका जो भी पासवर्ड है सबसे ऊपर डाल सकते हैं और उसको बदलने के लिए नीचे आपका दो कॉलम बना हुआ है। जो भी नया पासवर्ड आपको डालना हो यहाँ पे डाल के बीच वाले में और सबसे नीचे कंफर्म न्यू पासवर्ड में वही जो चेंज किया हुआ आपका जो भी नया पासवर्ड रहेगा वो दोनों में सेम सेम डाल के सेव चेंज पे कर देंगे तो आपका पासवर्ड जो भी रहेगा वो नए सिरे से नए तरीके से जो आपने बनाया है वो चेंज हो जाएगा।
और फिर उसके बाद दोस्तों साइन आउट का ऑप्शन, साइन आउट का ऑप्शन आप देख जानते ही हैं कि इस सिस्टम से अपने मैक्रो बाज़ार से आपको लॉग आउट करने के लिए वहाँ पे टच करना होगा, तो उसको अभी नहीं टच करना है। तो ये थी सारी कॉलम की डिटेल, सारी जानकारी मैंने आपको बता दी। अब दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि अब हम ऑर्डर कैसे लगाएंगे। सबसे ऊपर राइट हैंड साइड में आपको ट्रॉली का एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है, जैसे मैंने ग्रीन कलर का एक घेरा बना दिया है और सही का निशान लगा रखा है, उस ऑप्शन पे हमें टच करना होगा। जैसे ही हम वहाँ पे उस ऑप्शन पे टच करते हैं, हम आ जाते हैं इस पेज के ऊपर। आपके सामने जो दिखाई दे रहा है यह पेज हमारा स्क्रीन पे खुल के आ जाता है, जहाँ से हम अपने प्रोडक्ट को बाई करेंगे, अपने प्रोडक्ट को सेलेक्ट करेंगे कि कौन सा प्रोडक्ट हमें चाहिए। पूरे प्रोडक्ट में हमें सेलेक्ट करना होगा जो भी आपको चाहिए। तो दोस्तों जैसे ही वहाँ टच करेंगे आपके सामने यह पेज खुल के आ जाएगा। राइट हैंड साइड में लिखा है व्यू ऑल, आप व्यू ऑल पे जैसे ही टच करेंगे आपके सामने सारे पेज खुल के आ जाएंगे। वन टू थ्री फोर ऐसे करते करते आपके पास काफ़ी पेजेस हैं इस समय है जो कि प्रोडक्ट हमारे कंटिन्यू ऐड होते जा रहे हैं। तो सारे प्रोडक्ट आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। तो व्यू ऑल टच कर देंगे तो आप सारे प्रोडक्ट आपके स्क्रीन पे आ जाएंगे। तो दोस्तों जैसे कि आपके सामने दिख रहा है पेज, ऐसे ही आपको स्लाइड करते जाएंगे, आपके यहाँ पेज आपको चेंज होता जाएगा। तो दोस्तों जो भी आपको समझ में आए, जो भी आपको ऑर्डर लगाना हो, आप वहाँ पे आसानी से टच करके उसको ऑर्डर लगा सकते हैं। जैसे कि मैंने अभी डेनेवर प्राइड इस बॉडी स्प्रे को मैंने सेलेक्ट कर लिया। तो दोस्तों ये प्रोडक्ट हमारा दो सौ बीस रुपये का था, जैसे कि नीचे आप प्राइस देख रहे हैं दो सौ बीस रुपये का ये डेनेवर है, ये स्प्रे है, बॉडी स्प्रे। लेकिन हमारे पास हमारे मैक्रो बाज़ार में यह दो सौ सात रुपये का मात्र इस पे एम आर पी है। तो देखिए दोस्तों दो सौ सात रुपये का है, इसे हमने सेलेक्ट कर लिया। जैसे ही हम सेलेक्ट करते हैं हमारे सामने जो भी हम सेलेक्ट करेंगे वो प्रोडक्ट स्क्रीन पे पूरे में आ जाता है। और वह कितने एम एल का, जैसे कि आप देख रहे हैं Denever Pride deodorant body deodorant body spray for men one six five M L, एक सौ पैंसठ एम एल का है, long lasting deo for men. दोस्तों ये मेन स्प्रे है और यह एक सौ पैंसठ एम एल का है, जो कि लॉन्ग टाइम तक के लिए है। आपका एक सौ पैंसठ एम एल काफ़ी भारी भरकम आपका उसमें स्प्रे रहेगा, काफ़ी ज़्यादा रहेगा, क्योंकि नॉर्मल पचास एम एल सौ एम एल का आता है, ये one sixty five M L का है। तो दोस्तों ये दो सौ बीस का था, लेकिन दो सौ सात रुपये का ये हमारे पास है। और फिर उसको हल्का सा ऊपर स्लाइड करेंगे तो नीचे आपको दिखाई देगा आपका ब्रांड कौन सा है, डेनेवर का आपका ब्रांड, आइटम फॉर्म, सीजन, सारा कुछ पूरी डिटेल आपके स्क्रीन पे आ जाती है।
तो और उसके ठीक नीचे आपके पास दिखाई देगा कि आप एक पीस ऑर्डर करना चाहेंगे या उसमें और भी ऐड करना चाहते हैं, दो, तीन, चार, पाँच, दस, जितना भी आप मंगाना चाहें, नीचे आप प्लस प्लस करते जाएंगे, उस हिसाब से वो मल्टीप्लाई होता जाएगा। एक, दो, चार, छः, जितना भी आप चाहें, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, जितना भी आप चाहें उतना यहाँ पे नंबर प्लस प्लस करके कर सकते हैं। फिर उसके बाद राइट हैंड साइड में add to cart, add to cart पे जैसे ही हम टच करेंगे दोस्तों आपके सामने success product add in cart हो जाएगा, यानी कि आपका प्रोडक्ट यह सिलेक्ट हो गया, आपकी ऑर्डर के लिए यह सिलेक्ट हो गया। प्रोडक्ट एडेड इन कार्ट, आपके ऑर्डर के लिए एक लिस्ट में आपका ये ऑर्डर उस पर लिस्ट हो गया, सेलेक्ट हो गया। उसके बाद आपको कंटिन्यू शॉपिंग पे टच कर देना है। जैसे ही हम कंटिन्यू शॉपिंग पे टच करेंगे वापस से हम अपने प्रोडक्ट पे आ जाते हैं, या एक पॉइंट बैक कर देंगे तो यहाँ से बाहर आ जाएंगे और आपका फिर से शॉपिंग करने के लिए आप अपने पेज पे, स्क्रीन पे आ जाते हैं, जैसे कि ये दिखाई दे रहा है। दोस्तों यहाँ पर जैसे कि एक नंबर पेज है तो एक नंबर पे जो ऑर्डर था वो आपने देख लिया। फिर सेकंड नंबर पे आप टच करके देख सकते हैं, जितने भी कॉलम होंगे उतने कॉलम पे आप टच करके बारी-बारी से अपने पूरे प्रोडक्ट को देख के वहाँ से ऑर्डर लगा सकते हैं। तो my dear friends, चूँकि मैंने अभी केवल बॉडी स्प्रे का मेंस बॉडी स्प्रे 160 ml का ऑर्डर किया है, तो आपके सामने दिखाई दे रहा है कि एक प्रोडक्ट दो सौ सात रुपये का ये हमारा है। अब यहाँ पे मैंने नीचे कूपन कोड और अप्लाई कूपन, तो दोस्तों ये ऑप्शन आपको कुछ करना नहीं है। यहाँ पे इन दोनों ऑप्शनों पे ऑटोमेटिक ये होगा, जैसे कि देख रहे हैं ये ऊपर वाले दोनों ऑप्शनों को कुछ करना नहीं है। उसके नीचे आपने जो भी ऑर्डर किया है, जैसे कि सब टोटल, क्योंकि मैंने एक ही ऑर्डर सेलेक्ट किया है इसलिए वहाँ पर एक ही ऑर्डर का प्राइस दिखाई दे रहा है 207। ऐसे ही आप 2, 4, 10 जितने भी प्रोडक्ट आप दो हज़ार रुपये के या दो हज़ार इक्कीस सौ, बाईस सौ जो भी आप उसमें ऑर्डर करना चाहें वो आप ऑर्डर कर सकते हैं। ऑर्डर करते ही यहाँ पे आपके उतने सारे प्रोडक्ट के सारे लिस्टिंग यहाँ दिखाई देने लगेंगी। और यहाँ पे आपका जैसे 207 है वैसे ही सारे कॉलम अलग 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 प्राइस के यहाँ शो करेंगे। और फिर वहाँ शिपिंग चार्ज जो भी होगी, सौ रुपये, दो सौ रुपये, ढाई सौ रुपये, जितने भी होंगे आपको यहाँ पे शिपिंग चार्ज जो भी होगा वो शिपिंग चार्ज यहाँ पे ऐड ऐड किया जाएगा। और टोटल आपका जैसे कि अभी दो सौ सात रुपये और अस्सी रुपये आपके शिपिंग चार्ज, डिलीवरी चार्ज, तो टोटल आपका दो सौ सत्तासी रुपये हो रहा है। फिर उसके नीचे आपको प्रोसेस प्रोसीड टू चेकआउट पे टच कर देना है। प्रोसीड टू चेकआउट पे जैसे ही हम टच करेंगे my dear friends, आपके सामने यह पेज खुल के आ जाता है ऑर्डर ऐड का। दोस्तों चूँकि यहाँ पे ऑर्डर ऐड इसलिए दिखाया गया है क्योंकि आप मार्ट के ज़रिए और डिस्प्ले यूनिट के ज़रिए आप अगर ऑर्डर लेते हैं तो आपको यहाँ पे ही कॉलम पूरा फिलअप करना होगा। जैसे कि आप देख रहे हैं फर्स्ट नेम, लास्ट नेम, ये पूरा column, email, mobile number, address, first address, जैसे कि हम लोग नॉर्मल अमेज़न फ्लिपकार्ट पे पूरा कॉलम भर के ऑर्डर करते हैं, सेम वही प्रोसीजर है। Country code, city code, state, postal code और shipping address. First shipping address में आपको कहाँ पे ये चाहिए वो शिपिंग एड्रेस, जैसे कि बाई चांस मान लीजिए हम अपने मार्ट के ज़रिए हम अपने घर पे ऑर्डर कर रहे हैं तो उस मार्ट का एड्रेस यहाँ ऊपर फिलअप रहना चाहिए। फिर उसके नीचे आपका शिपिंग एड्रेस, आपके घर का एड्रेस यहाँ पे एंट्री होगा, जैसे कि आपका दिखाई दी जा रहा है। नीचे आपका शिपिंग एड्रेस में आपका नाम होगा, आपका लास्ट नाम, ईमेल, मोबाइल नंबर, एड्रेस, ये सारा चीज़ आपको जो है यहाँ फिलअप कर देना होगा। कंट्री कोड, सिटी, स्टेट, ये सारा पोस्टल कोड, ये सारा कुछ कंप्लीट करने के बाद आपके नीचे, ठीक नीचे आपका ऑर्डर टोटल दिखाई देगा। प्रोडक्ट्स, आपका जो भी ऑर्डर लगा हो, जैसे कि मेरा बॉडी स्प्रे 165 एम एल का है तो वो दो सौ सात रुपये का ये ऑर्डर लगा हुआ है। और उसके नीचे आपका जो भी आपके शॉपिंग वैलेट में अमाउंट रखा हुआ है, जैसे मेरा सोलह सौ अस्सी रुपये है, आपका तेरह सौ बीस रुपये है, तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा कि आपका कितना का अमाउंट है और कितने का आपका ऑर्डर लग रहा है, वो यहाँ पे देखने को आपको मिल जाएगा। और फिर उसके नीचे आपको ये इस ऑप्शन पे प्लेस ऑर्डर, उसी के ठीक नीचे आपको जो है प्लेस ऑर्डर का ऑप्शन है, प्लेस ऑर्डर के ऑप्शन पे आपको टच कर देना है। जैसे ही आप प्लेस ऑर्डर के ऑप्शन पे टच करेंगे, are you sure to place order on this address. दोस्तों आपके ही जो आपने एड्रेस डाला है उस एड्रेस पे वो ऑर्डर वहाँ से सेंड हो जाएगा और यहाँ पे कंफर्मेशन मांगेगा, your confirm. जैसे ही आप टच करेंगे आपका कंफर्मेशन क्लियर हो जाता है और आपका ऑर्डर नंबर आपके सामने पे आ जाता है कि आपने इस ऑर्डर नंबर के ज़रिए, आपने इस रिक्वेस्ट के ज़रिए आपने अपना ऑर्डर लगाया है। और कुछ ही दिनों के अंदर, जैसे कि उसमें दिया हुआ है, विद इन सात दिन के अंदर या पंद्रह दिन के अंदर में आपका एड्रेस पे आपका ऑर्डर आपके घर पर पहुंच जाएगा। तो दोस्तों आशा करता हूं कि आपको हमारा ये स्टेप बाय स्टेप सारा प्रोसीजर जो भी है पूरी तरह से समझ में आया होगा। कि अगर नहीं भी आया तो आप केवल उसको देखते हुए समझ जाएंगे कि किस किस ऑप्शन पे हमें टच करते जाना है और आसानी से सरल रूप से हमारा ऑर्डर लग जाएगा। तो दोस्तों कहीं भी कंफ्यूजन होने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। बहुत ही सरल और सिंपल तरीके से मैंने इस वीडियो को बनाया और इसको आपको बता के, समझा के और ऑर्डर और अपने टीम को बताने में आपको बहुत ही आसानी हो, इसलिए मैंने इतने सिंपल और सरल भाषा में आपको बताया है कि जिससे किसी भी सिंपल व्यक्ति को आसानी से समझ में आ जाए। तो दोस्तों आपका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने लास्ट तक मेरी वीडियो को देखा। और दोस्तों लास्ट में वही एक रिक्वेस्ट फिर से मैं कहूँगा, प्लीज़ हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को क्लिक कर दीजिएगा, जिससे कि ऐसे ही हेल्पफुल वीडियो आप तक मैं समय समय पे पहुँचाता रहूँ। ओके फ्रेंड्स, जय हिंद, जय भारत, जय ADS.